जय हिंद साथियों, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारा देश लोकतांत्रिक देश है और इसमें समय समय पर चुनाव होते रहते हैं, कभी राज्य सरकार के, कभी केंद्र सरकार के, कभी पंचायत के, कभी नगर निगम के। तो जब चुनाव होते हैं सामान्य निर्वाचन के दौरान सरकारी अधिकारी और जो भी सरकारी कर्मचारी हैं उनकी तैनाती और स्थानांतरण से संबंधित जो भी दिशा निर्देश निर्वाचन आयोग ने तय किए हुए हैं, आज हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं कि स्थानांतरण की शर्तें क्या होती हैं, कहाँ पर स्थानांतरण या तैनाती के लिए छूट मिलती है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की जा सकती है या नहीं की जा सकती है, किस प्रावधान के अंतर्गत ये किया जा सकता है, किस प्रावधान के अंतर्गत इसकी अनुमति मिल सकती है, ये सब हम आज इस वीडियो में देखेंगे। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपकी हेल्प करेगा। इसमें ये भी आप देखेंगे कि जो बीएलओ होते हैं, यानी कि जो हमारी निर्वाचन सूची तैयार करने का कार्य करते हैं, हर क्षेत्र के अलग-अलग बीएलओ हैं, क्या बीएलओ रहते हुए उनका स्थानांतरण हो सकता है या नहीं हो सकता है, ये सब आज हम इस वीडियो में जानेंगे। और उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपकी मदद करेगा। यदि आप भी सरकारी कर्मचारी हैं और निर्वाचन के कार्य में संलग्न हैं तो ये आपके लिए भी यूज़फुल हो सकता है। आदर्श संहिता और सरकारी अधिकारीगण, मुख्य विषय जिन पर इस अध्याय में चर्चा की गई है वो है स्थानांतरण तैनाती पर नीति, स्थानांतरण की शर्तें, नीति की प्रयोज्यता, ढील छूट, मुख्य निर्वाचन अधिकारी के साथ परामर्श, निर्वाचक नामावली की तैयारी में सम्मिलित अधिकारियों का स्थानांतरण तैनाती, पुलिस के उपनिरीक्षक के स्थानांतरण पर स्पष्टीकरण, निर्वाचन से जुड़े अधिकारियों के स्थानांतरणों पर प्रतिबंध, पुलिस अधिकारियों द्वारा मुख्यमंत्री गृह मंत्री को संक्षिप्त ब्रीफिंग देना, मंत्रियों और सरकारी अधिकारियों के बीच वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, अधिकारियों के दौरों अवकाशों पर प्रतिबंध जिनके पति या पत्नी राजनीतिक क्षेत्र में सक्रिय हैं। निर्वाचन आयोग राज्य सरकारों के प्रशासनिक तंत्र की सहायता से संसद और राज्य विधानमंडल के निर्वाचनों का संचालन करता है। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौबीस छः में यह प्रावधान है कि राष्ट्रपति या राज्य का राज्यपाल निर्वाचन आयोग द्वारा अनुरोध किए जाने पर निर्वाचन आयोग को वो सब उपलब्ध कराएगा जिसकी आवश्यकता इनको प्रदान की गई क्रियाकलापों के निष्पादन के लिए हो सकती है। इस दृष्टिकोण से निर्वाचन के समय निर्वाचन तंत्र को राज्यों के नियमित फील्ड तंत्र को, जिसमें सम्मिलित मुख्य निर्वाचन अधिकारी, जिला निर्वाचन अधिकारी, रिटर्निंग अधिकारी, सहायक निर्वाचन अधिकारी आदि के अतिरिक्त बड़ी संख्या में सरकारी अधिकारियों एवं पुलिस अधिकारियों की नियुक्ति करके सक्रिय बनाया जाता है। सरकारी अधिकारी देश की संपूर्ण निर्वाचन प्रणाली का मेरुदंड होते हैं। हालांकि एक सरकारी अधिकारी उस दिन सरकार के अंतर्गत अपनी सेवाएं प्रदान करता है, परंतु निर्वाचन के दौरान उससे अपेक्षा की जाती है कि वह लोकतांत्रिक मूल्यों के प्रति निष्पक्षता और प्रतिबद्धता से अपने कर्तव्य का निष्पादन करें। इसलिए निर्वाचन विधि लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा एक सौ उनतीस में उल्लेख है कि सरकारी अधिकारी मतदान को प्रभावित करने के लिए अभ्यर्थियों के लिए कार्य नहीं करें। निर्वाचन आयोग ने आदर्श आचार संहिता की अवधि के दौरान किसी सरकारी कर्मचारी और किसी राजनीतिक पदाधिकारी के बीच में किसी निजी बैठक के आयोजन पर भी प्रतिबंध लगा रखा है। स्थानांतरण और तैनाती के संबंध में जो नीति है उसमें स्वतंत्र और निष्पक्ष निर्वाचन के परिप्रेक्ष्य में सुनिश्चित करने के लिए कि जनता की शिकायतों के लिए कोई गुंजाइश ना हो, निर्वाचन आयोग एक स्थायी नीति का अनुसरण कर रहा है कि निर्वाचन से प्रत्यक्ष रूप से जुड़े सरकारी अधिकारियों को गृह जनपदों और ऐसे स्थानों पर तैनात ना किया जाए जहां पर उन्हें अत्यधिक लंबे समय तक कार्य किया है। इस नीति के पीछे का उद्देश्य स्थानीय राजनेताओं की अंतरंगता के प्रभाव को निष्प्रभावी करना और सरकारी अधिकारियों की निष्पक्षता को सुनिश्चित करना है। 2013 और 15 में क्रमशः छत्तीसगढ़ और बिहार के राज्य विधानसभा के सामान्य निर्वाचन के दौरान कुछ अधिकारियों के विरुद्ध ये शिकायतें मिली थीं कि उनको उसी निर्वाचन क्षेत्र जनपद में तैनात किया गया था जहां पर उनको पिछले निर्वाचनों के दौरान तैनात किया गया था। संबंधित मुख्य निर्वाचन अधिकारियों से वास्तविक प्रतिवेदनों को प्राप्त करने के पश्चात निर्वाचन आयोग ने उक्त अधिकारियों को स्थानांतरित करने का आदेश जारी किया था। यह नोट किया गया था कि उसी निर्वाचन क्षेत्र जनपद में किसी अधिकारी को फिर से तैनात करने की ऐसी प्रथा में कुछ राजनीतिक उद्देश्य हो सकते हैं, इसलिए निर्वाचन आयोग ने 7 सितंबर 2016 को जारी अपने निर्देशों में एक नए अनुबंध को इन पंक्तियों में सम्मिलित करने का निर्णय लिया है कि किसी अधिकारी के स्थानांतरण तैनाती का निर्णय लेते समय यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि उसे उसी निर्वाचन क्षेत्र जनपद में तैनात नहीं किया जा सकता जहां पर उसे पिछले निर्वाचनों में तैनात किया गया था। निर्वाचन आयोग ने यह भी अनुमोदित किया कि छोटे राज्य जिनके पास अधिकारियों की कमी की समस्या हो सकती है, यदि वे उपरोक्त निर्देशों का पालन करने में असमर्थ हैं, विशिष्ट प्रकरणों में इसमें छूट देने की मांग कर सकते हैं। तदनुसार उस तिथि से चार पाँच महीने पूर्व जिस तिथि को वर्तमान राज्य विधानसभा का कार्यकाल समाप्त होना है, निर्वाचन आयोग संबंधित राज्य सरकारों को निम्नलिखित दिशा निर्देश जारी करता है, जो कि इस प्रकार है। सबसे पहला है स्थानांतरण की शर्तें। निर्वाचनों से प्रत्यक्ष रूप से जुड़े किसी अधिकारी को तैनाती के वर्तमान जनपद में अपना कार्य जारी रखने की अनुमति नहीं दी जाएगी यदि वह अपने गृह जिले में तैनात है या यदि उसने पिछले चार वर्षों में उस जनपद में तीन वर्ष पूरा किया है या वह तीन वर्ष पूरे कर रहा होगा उस महीने के अंतिम दिन या उससे पूर्व जिसमें सदन की समय सीमा समाप्त होने जा रही है। तीन वर्ष की अवधि की गणना करते समय जनपद के अंदर किसी की पदोन्नति की गणना की जानी होती है। उपरोक्त निर्देशों लागू करते समय अधिकारियों को स्थानांतरित करते समय राज्य सरकार के संबंधित विभागों को यह ध्यान रखना चाहिए कि उन्हें गृह जनपद में तैनात ना किया जाए।
जनवरी 2019 के दौरान लोकसभा और कुछ राज्य विधानसभाओं के सामान्य निर्वाचन के संबंध में आयोग ने ये निर्देश भी दिया है कि यह भी सुनिश्चित किया जाएगा कि किसी भी निर्वाचन अधिकारी, रिटर्निंग अधिकारी, सहायक रिटर्निंग अधिकारी, पुलिस निरीक्षक, उप निरीक्षक या उपरोक्त को उस विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र जनपद में वापस तैनात नहीं किया जाए या कार्य जारी रखने की अनुमति नहीं दिया जाए, जहां पर उसे पिछले विधानसभा निर्वाचन किसी उपनिर्वाचन में 31 मई 2017 से पहले अर्थात सदन विधानसभा का कार्यकाल समाप्त होने की तिथि से दो वर्षों की अवधि में किया गया था। यदि कुछ एक जनपदों वाला कोई छोटा राज्य, संघ, राज्य क्षेत्र उपरोक्त निर्देश के अनुपालन में कठिनाई का सामना करता है तो यह छूट के लिए निर्वाचन आयोग को मुख्य निर्वाचन अधिकारी के माध्यम से कारणों के साथ विशिष्ट प्रकरण को संदर्भित कर सकता है और यदि आवश्यक समझा जाता है तो निर्वाचन आयोग निर्देश जारी करेगा। दूसरा है नीति की प्रयोज्यता। इन निर्देशों में न केवल विशिष्ट निर्वाचन कार्यों के लिए नियुक्त अधिकारी जैसे कि जिला निर्वाचन अधिकारी, उप जिला निर्वाचन अधिकारी, रिटर्निंग अधिकारी, सहायक रिटर्निंग अधिकारी, निर्वाचक पंजीकरण अधिकारी, सहायक निर्वाचक पंजीकरण अधिकारी, किसी विशिष्ट निर्वाचन के नोडल अधिकारी के रूप में नियुक्त अधिकारी, बल्कि जिला स्तर के अधिकारी, जिला जैसे कि अतिरिक्त जिला दंड अधिकारी, उप संभागीय दंड अधिकारी, उप जिलाधीश, संयुक्त जिलाधीश, तहसीलदार, खंड विकास अधिकारी या निर्वाचन कार्यों के लिए प्रत्यक्ष रूप से तैनात समान पद का अन्य कोई अधिकारी भी सम्मिलित होंगे। ये निर्देश पुलिस विभाग के अधिकारियों जैसे कि रेंज के पुलिस महानिरीक्षक, उप महानिरीक्षक, राज्य सशस्त्र पुलिस के कमांडेंट्स, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक, पुलिस अधीक्षक, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक, उप संभागीय पुलिस प्रमुख, स्टेशन हाउस ऑफिसर्स, निरीक्षक, उप निरीक्षक, आरक्षक निरीक्षक, सार्जेंट मेजर या समतुल्य रैंक जो निर्वाचन के समय जनपद में सुरक्षा के प्रबंध या पुलिस बल की तैनाती के लिए उत्तरदायी होंगे, उन पर भी लागू होंगे। पुलिस उपनिरीक्षकों और उपरोक्त को उनके गृह जनपद में तैनात नहीं किया जाना चाहिए। यदि किसी पुलिस उपनिरीक्षक ने एक पुलिस उपसंभाग में अंतिम तिथि पर या इससे पूर्व चार वर्षों में से तीन वर्ष का कार्यकाल पूरा कर लिया है या कर रहा है तो उसे पुलिस उपसंभाग से बाहर स्थानांतरित कर देना चाहिए, जो उसी विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र में नहीं पड़ता। यदि जिलों के छोटे आकार के कारण ऐसा करना संभव नहीं है तो उसे जिले के बाहर स्थानांतरित कर देना चाहिए। ढील या छूट में निम्नलिखित सरकारी अधिकारियों को ऊपर उल्लिखित स्थानांतरण नीति के तहत सम्मिलित नहीं किया जाता है। सबसे पहले हैं ऐसे पुलिस अधिकारी जो कंप्यूटर, विशेष शाखा, प्रशिक्षण आदि जैसे कार्यात्मक विभागों में तैनात हैं।
को इन निर्देश के अंतर्गत सम्मिलित नहीं किया जाता है। किसी निर्वाचन के दौरान बड़ी संख्या में कर्मचारियों को विभिन्न प्रकार के निर्वाचन कार्य के लिए भर्ती किया जाता है और निर्वाचन आयोग का बड़े स्तर पर स्थानांतरण द्वारा राज्य शासन तंत्र के विशाल विस्थापन का कोई इरादा नहीं होता है। अतः उपर्युक्त स्थानांतरण नीति सामान्यतः डॉक्टरों, अभियंताओं, शिक्षकों, प्रधानाचार्य आदि जैसे अधिकारियों पर लागू नहीं होती है, जो निर्वाचन से प्रत्यक्ष रूप से जुड़े हुए नहीं होते हैं। फिर भी यदि किसी सरकारी अधिकारी के विरुद्ध राजनीतिक पक्षपात या पूर्वाग्रह की विशिष्ट शिकायतें होती हैं, जिसे पूछताछ किए जाने पर उचित पाया जाता है तो मुख्य निर्वाचन अधिकारी, भारतीय निर्वाचन आयोग न केवल अधिकारियों के स्थानांतरण के लिए, बल्कि उसके विरुद्ध उपयुक्त विभागीय कार्रवाई के लिए आदेश जारी कर सकता है। निर्वाचन कार्यों में सम्मिलित सेक्टर ऑफिसर, मंडलीय मजिस्ट्रेट के रूप में नियुक्त अधिकारियों को इन निर्देशों के अंतर्गत सम्मिलित नहीं किया जाता है। फिर भी प्रेक्षक, मुख्य निर्वाचन अधिकारी, जिला निर्वाचन अधिकारी और रिटर्निंग अधिकारियों के आचरण पर करीबी नज़र रखनी चाहिए, जिससे ये सुनिश्चित किया जा सके कि वे अपने कार्यों के निष्पादन में निष्पक्ष और गैर पक्षपाती हैं। ये निर्देश संबंधित विभाग के राज्य मुख्यालयों में तैनात अधिकारियों पर लागू नहीं होते। यह भी निर्देश किया जाता है कि उन अधिकारियों, कर्मचारियों को कोई भी निर्वाचन संबंधी कार्य नहीं सौंपा जाएगा, जिनके विरुद्ध निर्वाचन आयोग ने पूर्व में अनुशासनात्मक कार्रवाई की संस्तुति की थी, जो लंबित है या जिसकी परिणति एक अर्थदंड के रूप में हुई है, या फिर उन अधिकारियों को जिनको पूर्व में किसी निर्वाचन या निर्वाचन संबंधी कार्य में किसी चूक के लिए आरोपित किया गया है, फिर भी किसी ऐसे अधिकारी जिसे निर्वाचन आयोग के आदेश के अंतर्गत किसी अनुशासनिक कार्रवाई की संस्तुति के बिना किसी पूर्व निर्वाचन के दौरान स्थानांतरित किया गया था कि स्थानांतरण पर केवल इस आधार पर विचार नहीं किया जाएगा जब तक निर्वाचन आयोग द्वारा विशिष्ट रूप से ऐसा निर्देश न दिया गया हो। मुख्य निर्वाचन अधिकारी को पत्रांक संख्या इतने दिनांक 23 दिसंबर 2008 में सम्मिलित निर्वाचन आयोग के निर्देशों का अनुपालन सुनिश्चित करना चाहिए। इसके अतिरिक्त निर्वाचन आयोग कहता है कि किसी भी अधिकारी जिसके विरुद्ध न्यायालय में कोई आपराधिक मामला लंबित है को निर्वाचन संबंधी कार्य के साथ ना जोड़ा जाए, में तैनात नहीं किया जाए। यदि कोई अधिकारी आने वाले छः महीनों के अंदर सेवानिवृत्त होने वाला है तो उसे निर्वाचन आयोग के उपरोक्त उल्लिखित निर्देशों की सीमा में छूट प्रदान की जाए। इसके अतिरिक्त इस श्रेणी में आने वाले अधिकारियों, गृह जनपद मापदंड यदि वे छः महीनों के अंदर सेवानिवृत्त होने वाले हों, को निर्वाचन आयोग की अनुमति के बिना निर्वाचन कार्यों को संपन्न करने के लिए नियुक्त नहीं किया जाएगा। यह भी स्पष्ट है कि राज्य के सभी अधिकारी, उनके अतिरिक्त जो मुख्य निर्वाचन अधिकारी के कार्यालय में तैनात हैं, जो सेवा काल के विस्तार पर या विभिन्न क्षमताओं में पुनर्नियुक्त किए गए हैं, को निर्वाचन से संबंधित किसी कार्य के साथ संबद्ध नहीं किया जाएगा।
निर्वाचन से जुड़े सभी अधिकारियों को निर्दिष्ट प्रारूप में संबंधित जिला निर्वाचन अधिकारी को एक घोषणा प्रस्तुत करना आवश्यक होगा, जो तदनुसार मुख्य निर्वाचन अधिकारी को आगे सूचित करेंगे। मुख्य निर्वाचन अधिकारी के साथ परामर्श निर्वाचन आयोग के उपरोक्त नीति के अनुसार स्थानांतरित किए गए वर्तमान अधिकारी के स्थान पर व्यक्तियों को तैनात करते समय राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी के साथ अनिवार्य रूप से परामर्श किया जाएगा। इन निर्देशों के अंतर्गत जारी स्थानांतरण आदेशों में प्रत्येक की एक प्रतिलिपि मुख्य निर्वाचन अधिकारी को दी जाएगी। पांचवा है निर्वाचन नामावली की तैयारी में सम्मिलित अधिकारियों का स्थानांतरण या तैनाती। किसी निर्वाचन वर्ष के दौरान निर्वाचक नामावलियों के, माफ़ कीजिएगा, नामावलियों के संशोधन कार्य में नियुक्त अधिकारियों, सरकारी कर्मचारियों से संबंधित स्थानांतरण आदेशों को मुख्य निर्वाचन अधिकारियों के साथ परामर्श करके निर्वाचक नामावलियों के अंतिम प्रकाशन के पश्चात ही लागू किया जाएगा। किसी असाधारण कारणों से स्थानांतरण की किसी आवश्यकता के प्रकरण में निर्वाचन आयोग से पूर्व अनुमोदन प्राप्त किया जाएगा। पुलिस उपनिरीक्षक के स्थानांतरण पर स्पष्टीकरण में क्या है, चलिए वो देखते हैं। कुछ ऐसे प्रकरण हो सकते हैं जिसमें कम जिलों वाले बड़े महानगरों, छोटे राज्यों में निर्वाचन आयोग के उपरोक्त उल्लिखित निर्देश में निर्धारित नीति के अनुपालन में ऐसे पुलिस अधिकारी जो थाना प्रभारी के रूप में तैनात हैं, उनका स्थानांतरण करना कठिन हो सकता है। ऐसे प्रकरणों में ऐसे पुलिस अधिकारी के लिए एक क्षेत्रीय अनुग्रह अपवाद के रूप में उपमंडल हो सकता है। शेष अन्य प्रकरणों में क्षेत्रीय निर्णय निर्वाचन आयोग के पूर्व अनुमोदन से जनपद को हो सकता है। एक प्रश्न यह उठाया गया है कि क्या यह निर्देश पुलिस उपनिरीक्षक के लिए लागू होते हैं, तो यह स्पष्ट किया जाता है कि जहां पर पुलिस उपनिरीक्षक थाने का प्रभारी है वह इस निर्देश के अंतर्गत सम्मिलित है और इसलिए उसे उपरोक्त निर्धारित दिशा निर्देश के अनुसार स्थानांतरित किया जाना आवश्यक है। चौथा देखते हैं कि निर्वाचन से जुड़े अधिकारियों के स्थानांतरण पर प्रतिबंध कब है। सबसे पहला है निर्वाचन की घोषणा के साथ निर्वाचन आयोग निर्देश देता है, यानी कि जैसे ही घोषणा होती है निर्वाचन की तभी निर्वाचन आयोग का निर्देश आता है कि निर्वाचन के संचालन से जुड़े सभी अधिकारियों, सरकारी कर्मचारियों के स्थानांतरण पर पूरा प्रतिबंध होगा। इसमें निम्नलिखित को शामिल किया गया है, किंतु यह इन तक सीमित नहीं है। सबसे पहले हैं मुख्य निर्वाचन अधिकारी और अपर संयुक्त उप मुख्य निर्वाचन अधिकारी, संभागीय निर्वाचन आयुक्त, तीसरा निर्वाचन के संचालन से जुड़े जिला निर्वाचन अधिकारी, रिटर्निंग अधिकारी, सहायक रिटर्निंग अधिकारी और अन्य राजस्व अधिकारी। चौथा है निर्वाचन के प्रबंधन से जुड़े पुलिस विभाग के अधिकारी जैसे रेंज आईजी और डीआईजी, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक और पुलिस अधीक्षक, उप विभागीय स्तर के पुलिस अधिकारी जैसे पुलिस उप अधीक्षक और निर्वाचन कार्यों के लिए बनाए गए अन्य पुलिस अधिकारी जो लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा 28 का के तहत निर्वाचन आयोग में प्रतिनियुक्त किए गए हैं।
पांचवा है, घोषणा की तिथि से पूर्व अधिकारियों की उपरोक्त श्रेणियों के संबंध में जारी स्थानांतरण आदेश को यदि आचार संहिता लागू होने तक कार्यान्वित नहीं किया गया तो निर्वाचन आयोग से विशिष्ट अनुमति प्राप्त किए बिना इसे लागू नहीं किया जाना चाहिए। उन प्रकरणों में जहां पर किसी अधिकारी के स्थानांतरण को प्रशासनिक आकस्मिकताओं के कारण आवश्यक समझा जाता है, राज्य सरकार पूरे अधिकार के साथ इसे पूर्व स्वीकृत के लिए निर्वाचन आयोग से मिल सकता है। इस अवधि के दौरान निर्वाचन आयोग की पूर्व स्वीकृति के बिना सार्वजनिक या सरकारी उपक्रमों में कोई भी नियुक्ति या पदोन्नति नहीं की जाएगी। यह प्रतिबंध निर्वाचन प्रक्रिया की समाप्ति तक प्रभाव में रहेगा। इसके पश्चात देखते हैं पुलिस अधिकारियों द्वारा मुख्यमंत्री गृह मंत्री के लिए संक्षिप्त विवरण क्या है, ब्रीफिंग्स क्या है। निर्वाचन आयोग ने इस संबंध में निर्देश जारी किया है कि सरकारी पदाधिकारियों को मंत्रियों या राजनीतिक पदाधिकारियों द्वारा आधिकारिक बैठक के अतिरिक्त किसी भी बैठक के लिए नहीं बुलाया जाएगा। इस संबंध में निर्वाचन आयोग ने स्पष्ट किया है कि मुख्यमंत्री या गृह मंत्री के सुरक्षा संबंधी विवरणों को जब अनिवार्य समझा जाए, गृह सचिव या मुख्य सचिव द्वारा हाथ में लिया जा सकता है, जिनको पुलिस द्वारा प्राधिकारियों ब्रीफ किया जाना चाहिए। निर्देशों में आगे कहा गया है कि जहां पर पुलिस अभिकरणों अधिकारियों की उपस्थिति को आवश्यक समझा जाता है, वहां पुलिस सचिव, गृह सचिव को ऐसी ब्रीफिंग में उनकी उपस्थिति की आवश्यकता हो सकती है। इन अनुदेशों को कानून एवं व्यवस्था का प्रवर्तन करने वाली एजेंसियों की किसी सुरक्षा संबंधी गतिविधियों पर प्रतिबंध के रूप में नहीं समझा जाना चाहिए। इसलिए ऐसी स्थिति में जहां पर ऐसा आवश्यक हो, कानून एवं व्यवस्था का प्रवर्तन करने वाली एजेंसियों को अपनी ओर से कोई कार्रवाई नहीं करने या कार्रवाई में विलंब के लिए निर्वाचन आयोग के अनुदेशों का बहाना नहीं बनाना चाहिए। परिस्थितियों के अंतर्गत जो भी आवश्यक हो, चाहे पुलिस महानिदेशक द्वारा राजनीतिक कार्यकर्ताओं को सूचित करना हो या उनसे निर्देश लेना हो, पुलिस अभिकरणों द्वारा अपने कर्तव्यों या अपने अधिकार के प्रयोग में सद्भावपूर्वक कार्य निर्वहन किया जाना चाहिए। छठवां इशू जो है, मंत्रियों और सरकारी अधिकारियों के बीच वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के संबंध में है। इसमें सबसे पहले है, निर्वाचन आयोग ने निर्देश दिया है कि आदर्श संहिता के संचालन की अवधि में मुख्यमंत्री, मंत्रियों, संघ और राज्य सरकारों के राजनीतिक पदाधिकारियों और सरकारी अधिकारियों के बीच किसी तरह की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का आयोजन नहीं किया जाएगा। दूसरा है इसमें निर्वाचन आयोग ने प्राकृतिक आपदा की घटना के आकलन निरीक्षण हेतु वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की अनुमति के लिए कुछ अनुरोधों के दृष्टिगत इस विषय की समीक्षा की और निर्णय लिया कि गंभीर श्रेणी जटिलता वाली किसी आपदा के तुरंत पश्चात स्थिति में यदि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग को आवश्यक समझा जाता है तो मुख्यमंत्री या संबंधित मंत्री निम्नलिखित शर्तों के अधीन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकता है।
पहला है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का आयोजन करने से पूर्व मुख्य निर्वाचन अधिकारी का पूर्व अनुमोदन लिया जाना चाहिए। बाद में किसी वीसी के लिए निर्वाचन आयोग से अनुमति ली जाएगी। दूसरा, प्राकृतिक आपदा के संबंध में राहत कार्य से संबंधित कलेक्टर, जिलाधिकारी और वरिष्ठ प्रभारी अधिकारी को ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में भाग लेने के लिए बुलाया जाएगा। बचाव, राहत और आपदा से जुड़े अन्य पहलुओं को छोड़कर किसी और मुद्दे पर वीसी में चर्चा नहीं की जाएगी। न वीसी से पूर्व और न ही वीसी के पश्चात वीसी के लिए कोई भी प्रचार नहीं किया जाएगा। वीसी में मीडिया के प्रवेश की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। संबंधित विभाग द्वारा वीसी की कार्यवाही ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग का अनुरक्षण किया जाएगा और उसकी एक प्रतिलिपि मुख्य निर्वाचन अधिकारी को दी जाएगी। वीसी के माध्यम से किसी भी अनुदान, नगद या अन्य किसी सहायता की घोषणा या वायदा और निर्वाचकों को प्रभावित करने में सक्षम राजनीतिक प्रकृति का कोई वक्तव्य नहीं दिया जाएगा या घोषणा नहीं की जाएगी। वीसी के दौरान मुख्य निर्वाचन अधिकारी का एक प्रतिनिधि उपस्थित रहेगा। उपरोक्त अपवाद केवल बड़े पैमाने वाली, बड़ी प्रमाण वाली आपदा के तुरंत बाद की स्थितियों के लिए है। अन्यथा आदर्श संहिता के संचालन की अवधि के दौरान मंत्रियों और अधिकारियों के साथ राजनीतिक पदाधिकारियों द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर प्रतिबंध एक सामान्य सिद्धांत के रूप में लागू होना जारी रहेगा। सातवां पॉइंट देखते हैं, ऐसे अधिकारी जिनके पति पत्नियां राजनीतिक क्षेत्र में सक्रिय हैं और उनके दौरों अवकाशों पर प्रबंध है कि नहीं, चलिए जानते हैं। इसमें सबसे पहले निर्वाचन आयोग के संज्ञान में ऐसे कई दृष्टांत आए हैं जिनमें भारतीय प्रशासनिक सेवा, भारतीय पुलिस सेवा और राज्य सरकारों से संबंधित अधिकारियों के पति पत्नी या तो निर्वाचन में अभ्यर्थियों के रूप में या फिर राजनीतिक दलों के सक्रिय सदस्यों के रूप में राजनीतिक क्षेत्र में सक्रिय हैं। स्वतंत्र एवं निष्पक्ष मतदान के लिए निर्वाचन आयोग निर्देश देता है कि ऐसे सभी प्रकरणों में संबंधित अधिकारियों को निर्वाचनों के पूरी तरह से संपन्न हो जाने तक अवकाश के लिए या यात्रा के लिए अपने मुख्यालयों को नहीं छोड़ना है। यदि किसी कारण से उनको निर्वाचन की अवधि के दौरान अपने मुख्यालयों को छोड़ने की आवश्यकता पड़ती है तो उनको ऐसा करने से पूर्व मुख्य सचिव की विशिष्ट लिखित अनुमति प्राप्त करनी होगी और मुख्य सचिव को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि ऐसे अधिकारी अपने पति या पत्नी के राजनीतिक कार्यकलापों में किसी प्रकार से सम्मिलित ना हो। तो ये था स्थानांतरण और तैनाती से संबंधित सारे पॉइंट्स जो कि जब हमारे देश में चुनाव होते हैं उस समय जो भी निर्वाचन से संबंधित कार्यों में संलग्न है उनके लिए निर्देश जारी किए जाते हैं कि किसका स्थानांतरण होगा, किसका नहीं होगा, ये सब इसमें बताया गया है। फिर मिलती हूँ आपसे ऐसी ही जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।